नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका target classes with harish sir में। आज हम सब लोग पढ़ने जा रहे हैं Science. इससे पहले हम सब लोग जो उसमें शुरुआत किए थे आज वो ख़त्म हो जाएगा। फिर जो है नेक्स्ट लेक्चर से हम सब लोग मोशन या गति गति स्टार्ट करेंगे। तो देखिए उष्मा में तो हम आप सब लोगों को बहुत समझा चुके हैं, जो नहीं देखे वीडियो हमारी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। आज उष्मा ख़त्म हो जाएगा। तो बेसिकली हम समझा चुके हैं, लेकिन वन लाइनर क्वेश्चन जो इससे पूछे जाते हैं आज वो हम बेसिकली सिर्फ वन लाइनर क्वेश्चन कराएंगे जो पूछे जाते हैं फैक्ट, ठीक है। तो वन लाइनर क्वेश्चन आज देखेंगे। कल हम सब लोग इससे पहले सारी उसमें समझ चुके हैं। वन लाइनर क्वेश्चन जो सारे एग्जामों में पूछे जाते हैं, कोई भी एग्जाम हो उसके लिए आज हम सब लोग पढ़ेंगे, वन लाइनर क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। और जो है जो हमारे चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन दबा दें, जिससे कि नया वीडियो आपको मिल सके। अगर इससे पहले कि आप लोगों ने नहीं देखे वीडियो, जाके देख लीजिए, उसमें अच्छे से समझाया गया है। आज सिर्फ हम सब लोग वन लाइनर क्वेश्चन करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए अच्छे अवशोषक और बुरी परावर्तक, यहाँ तक हम सब लोग कर लिए थे इससे पहले वाले लेक्चर में, वो अच्छे से समझ लिए थे। आज देखते हैं वन लाइनर क्वेश्चन। तो पहला है अच्छे उत्सर्जक अच्छे अवशोषक होते हैं। यह नियम कौन दिया है भाई? अच्छे उत्सर्जक जो होते हैं अच्छे अवशोषक होते हैं। यह नियम क्या है? किरचॉफ का नियम। किरचॉफ का नियम क्या कहता है कि अच्छे उत्सर्जक जो होते हैं वो अच्छे अवशोषक होते हैं। जो अच्छा उत्सर्जित करेंगे, उत्सर्जन करेंगे, वो क्या करेंगे? अच्छा अवशोषक होंगे। किरचॉफ का नियम। देखिए हम ये डिसाइड किए हैं कि जितने भी नियम है, क्रिश्चान, किरचॉफ का नियम और न्यूटन के नियम, जितने भी सारे नियम हैं वो हम जो है लास्ट में एक दो, एक दो लेक्चर रखेंगे, उसमें सारे नियम एक साथ जो है कवर कराएंगे, जिससे वो अच्छे से सारे समझ में आ जाएंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पर यही जान लीजिए कि जो अच्छे उत्सर्जक होते हैं वो अच्छे अवशोषक होते हैं। ये कौन बता रहा है? किरचॉफ का नियम बताता है, ठीक है। नेक्स्ट है, जो वस्तु अपने पृष्ठ पर आपतित किरण विकिरण को पूर्णतः अवशोषित कर लेती है कहलाती है। देखिए आप सबको पता है क्या कहलाती है? कृष्ण पिंड या फिर ब्लैक बॉडी। देखिए काला कलर क्या होता है? जो काला रंग होता है वो ऊष्मा को बहुत जल्दी अवशोषित करता है, ठीक है। संपूर्ण विकिरण को पूर्णतः अवशोषित कर लेता है काला कलर, ठीक है। इसीलिए जो है आप देखेंगे कि जो सोल, सोलर कुकर नहीं होते हैं, उसके जो ऊपर का पृष्ठ होता है वो कैसा होता है? काला काला होता है। सोलर कुकर जो सौर, जो सूर्य की ऊर्जा से चलता है वो कैसा होता है ऊपर का पृष्ठ? आप देखिएगा कोई भी सोलर कुकर हो, ऊपर का पृष्ठ ब्लैक होता है। ब्लैक इसीलिए होता है क्योंकि वो सारी जो है जितनी भी पूर्ण संपूर्ण विकिरण होता है उसको अवशोषित कर लेता है, ठीक है। तो कृष्ण पिंड या फिर ब्लैक बॉडी, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? बादलों वाली रात स्वच्छ आकाश वाली रात की अपेक्षा काफ़ी गर्म होती है, क्यों? देखिए बादलों वाली रात जो होती है वो स्वच्छ वाली रात की अपेक्षा काफ़ी गर्म होती है, ठीक है। बादलों वाली रात क्या होती है? स्वच्छ वाली आकाश वाली रातों की अपेक्षा काफ़ी गर्म होती है। क्यों? क्योंकि जो है बादल ऊष्मा के बुरे अवशोषक होने के कारण, बादल क्या होते हैं? ऊष्मा के बुरे अवशोषक होते हैं, ज़्यादा ऊष्मा को अवशोषित नहीं कर पाते हैं, ठीक है। पृथ्वी से विकिरित ऊर्जा को परावर्तित कर देते हैं। क्या कर देते हैं? पृथ्वी से जो है विकृत ऊर्जा को परावर्तित कर देते हैं। जैसे बादल हैं, ठीक है, वो यहाँ से क्या होती, गर्म था ठंडा हो रहा, तो इसकी ऊर्जा जो है कहाँ जाएगी, ऊपर, और ये ऊपर ये जो है बुरे अवशोषक होते हैं, तो ये ट्रांसफ़र कहाँ कर देंगे, नीचे कर देंगे, इसलिए यहाँ क्या बढ़ जाएगी, गर्मी बढ़ जाएगी, ठीक है। तो आप बता सकते हैं कि बादलों वाली रात जो है स्वच्छ वाली रात की अपेक्षा क्या होती है, गर्म होती है, क्योंकि बादल जो है उष्मा के बुरी अवशोषक होने के कारण पृथ्वी से विकिरित ऊर्जा को परावर्तित कर देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, शीतकाल में कपड़े ऊनी हमें गर्म रखते हैं क्यों? देखिए शीतकाल जाड़े में हमें ऊनी कपड़े गर्म इसलिए रखते हैं क्योंकि शरीर की ऊष्मा को क्या नहीं जाने देते, बाहर नहीं जाते हैं। जो ऊनी कपड़े होते हैं वो शरीर की ऊष्मा को बाहर नहीं जाने देते, बाहर जाने से रोकते हैं, ठीक है। और बाहर की ऊष्मा को अंदर नहीं जाने देते हैं ना, अंदर की गर्मी जो है बरकरार रखते हैं। इसीलिए हम सब लोग शीतकाल में मतलब ठंडों में जो है ऊनी या गर्म कपड़े पहनते हैं, ठीक है। ऊष्मा संचरण की विधियाँ, देखिए हीट ट्रांसफॉर्मेंस, हीट ट्रांसमिशन की तीन विधियाँ होती हैं, चालन, संवहन और विकिरण। कौन कौन किसमें प्रयोग होती है चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले चालन, संवहन व विकिरण, तीन विधियाँ हैं। जैसा हम आपने बताया ऊष्मा संचरण की कितनी विधियाँ, तीन विधियाँ हैं, चालन, संवहन और विकिरण। अब ठोसों में किस विधि से होता है, तो ठोस में ऊष्मा का संचरण किस विधि से होता है, चालन से। ठोस में किसमें होता है, ठोस में ऊष्मा का संचरण किस विधि से होता है, तो चालन से होता है, याद रखिए। ठोस में ऊष्मा का संचरण चालन विधि से, गैस और द्रव में संचरण विधि से होता है। क्या होता है, संचरण विधि से होता है, ठीक है। संचरण या ठीक है, संचरण किस विधि से होता है, किससे होता है, संवहन, सॉरी संवहन से होता है ना। तो देखिए ठोस में ऊष्मा का संचरण किस विधि से होता है, चालन से होता है, और गैस और द्रव में किस विधि से होता है, संवहन से होता है, ठीक है। तो समझ गए ना। और बचा कौन, विकिरण। देखिए चालन हो गया, संवहन हो गया, तो चालन किसमें होता है, तो चालन सिर्फ ठोस में होता है, और संवहन किसमें होता है, तो संवहन होता है द्रव और गैस में। तो चालन हो गया, संवहन हो गया, अब बचा क्या, विकिरण। क्या बचा, विकिरण। तो विकिरण क्या होता है, सूर्य से पृथ्वी तक ऊष्मा का स्थानांतरण विकिरण द्वारा होता है। सूर्य से पृथ्वी तक ऊष्मा का स्थानांतरण किसके द्वारा होता है, विकिरण के द्वारा होता है, ठीक है। बेसिकली इसमें किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं पड़ती विकिरण में, ठीक है। तो आप ये याद रखिएगा, सूर्य से पृथ्वी तक ऊष्मा का स्थानांतरण विकिरण द्वारा होता है, ठीक है। नेक्स्ट, जल की विशिष्ट ऊष्मा का मान होता है वन, इससे वन कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेंटीग्रेड। देखिए इससे पहले वाले लेक्चर में आपको अच्छे से बता चुके हैं, सिर्फ जल ही नहीं, जल, बर्फ और जो है लोहा, इन सब की जो है विशिष्ट ऊष्मा हम हमने आपको बताई थी, जो इम्पोर्टेंट है, जो पूछे जाते हैं, जिनकी विशिष्ट ऊष्मा पूछी जाती है, उनके बारे में बताता हूँ। ये भी बताता था कि जल की विशिष्ट ऊष्मा क्या होती है, सबसे ज़्यादा होती है ना। तो आपको ये बताए थे इससे पहले वाले लेक्चर में, अच्छे समझाते हैं, जो देखें वो तुरंत इस क्वेश्चन को कर लिए होंगे। जैसे हम बोले जल की विशिष्ट ऊष्मा का मान होता है, वो तुरंत खुद जान गए होंगे कि जल की विशिष्ट ऊष्मा का मान कितना होता है, वन होता है, जो इसके पहले के लेक्चर किए हैं, ठीक है।
नेक्स्ट, बंद कमरे में बिजली का पंखा चलाने से कमरे की वायु होगी गर्म होगी, है ना। जब कमरा बंद होगा ना तो बंद कमरे में बिजली का पंखा जब चलाएंगे आप तो कमरे की वायु कैसी होगी भाई? कमरे की वायु कैसी होगी? कमरा होगा बंद तो जो हीट होगी वो बाहर निकलेगी? कतई नहीं, है ना। तो क्या होगा? गर्म होगा, हीट जो है ना बाहर से अंदर, अंदर से ना बाहर, ठीक है, तो क्या हो जाएगी? गर्म होगी। नेक्स्ट, नेक्स्ट है जल की विशिष्ट ऊष्मा सभी ठोसों तथा द्रवों में होती है। देखिए आ गया वही क्वेश्चन आपकी बता क्या बता रहे थे, जल की विशिष्ट ऊष्मा सबसे अधिक होती है। तो देखिए जल की विशिष्ट ऊष्मा सभी ठोसों तथा द्रव में होती है, सबसे अधिक होती है। क्या होती है? सबसे अधिक। तो जल की विशिष्ट ऊष्मा ठोस द्रव दोनों में सबसे अधिक होती है, ठीक है। जलवाष्प में भंडारित ऊष्मा है तो गुप्त ऊष्मा। जलवाष्प में भंडारित ऊष्मा क्या होती है? गुप्त ऊष्मा। गुप्त ऊष्मा क्या होती है? हम आपको इससे पहले वाले लेक्चर में कायदे से समझा चुके हैं ना, अवस्था परिवर्तन के लिए जितनी ऊष्मा की उसको आवश्यकता होती है वो क्या होती है? गुप्त ऊष्मा उसकी होती है। जैसे बर्फ़ को पानी बनने के लिए जितनी आवश्यकता होती है ना, और पानी को गैस बनने के लिए, ये सब होता है, इससे पहले वाले लेक्चर में समझा चुके हैं, ठीक है। एक नक्षत्र का रंग निर्भर करता है उसके पृष्ठीय ताप पर। देखिए एक नक्षत्र का रंग किस पे निर्भर करता है? नक्षत्र का रंग निर्भर करता है उसके पृष्ठीय ताप पर, ठीक है। तो नक्षत्र का रंग निर्भर करता है पृष्ठीय ताप पर, ठीक है। नेक्स्ट, क्रायोजेनिक का संबंध है निम्न ताप से। क्रायोजेनिक का संबंध किससे है? निम्न ताप से, ठीक है। नेक्स्ट, ऊष्मा के कुचालक पदार्थ हैं। ऊष्मा के कुचालक या मतलब बैड कंडक्टर। ऊष्मा के कुचालक मतलब जिसमें ऊष्मा परिवर्तन नहीं जा सकती। सीधी सी बात आप ये, ये याद रखिए कि जिसमें करंट ना जा सके, जो बिजली होती है जैसे पंखा बल्ब वल्ब जलता है वो जिसमें ना चल जा सके वो ऊष्मा का कुचालक होता है। बेसिकली आप ये जान लीजिए। देखिए लकड़ी, कांच, वायु, ऊन, ये क्या होते हैं? ऊष्मा के बैड कंडक्टर या कुचालक होते हैं, ठीक है। वायु भी होती है, कांच भी होता है, लकड़ी और ऊन होता है, ठीक है। पारे में ऊष्मा का संचरण किस विधि से होता है? आपको क्या बताए थे, ठोस में किसके विधि के द्वारा होता है और गैस में और द्रव में किसके विधि से होता है, ठीक है। और सूर्य की ऊर्जा पृथ्वी तक किस विधि से आती है, ये हम आपको बता चुके हैं। तो बताइए पारे में ऊष्मा का संचरण किससे होता है? चालन से। किससे होता है? चालन से होता है। नेक्स्ट, सेल्सियस पैमाने और केल्विन पैमाने में संबंध होता है। तो सेल्सियस और केल्विन पैमाने में संबंध क्या होता है? K equal to C plus दो सौ तिहत्तर होता है, है ना। तो सेल्सियस और केल्विन पैमाने में संबंध क्या होता है? सी प्लस दो सौ तिहत्तर। देखिए इसके पहले आपको हम सेल्सियस, केल्विन, र्यूमर और फ़ारेनहाइट इन चारों में संबंध आपको बता चुके हैं। और जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मनुष्य का ताप और साधारण कमरे का ताप, चार पांच चीज़ें जो पूछी जाती हैं उनका सबका ताप, नॉर्मल ताप हम बता चुके हैं, सेल्सियस में भी, केल्विन में भी, र्यूमर में भी, फ़ारेनहाइट में भी, ठीक है। ये सेल्सियस है, केल्विन है, आर मतलब र्यूमर होता है, ये मतलब फ़ारेनहाइट है, ठीक है। आप अगर इससे पहले के नहीं देखें देख लीजिए, उसी से देखिए, जितने भी वन लाइनर क्वेश्चन है सब उसी से फंस रहे हैं, ठीक है।
नेक्स्ट, ऐसे पदार्थ जिनमें विशेष परिस्थिति में विद्युत प्रतिरोध शून्य हो जाता है। ऐसे पदार्थ जिसमें विशेष परिस्थिति में क्या होता है, विद्युत प्रतिरोध क्या हो जाता है, शून्य हो जाता है। विद्युत प्रतिरोध, प्रतिरोध क्या होता है, बेसिकली आर रेजिस्टेंस, ये क्या होता है, विद्युत प्रतिरोध ही होता है ना, विद्युत को रोकता है ना, बाधा उत्पन्न करता है, ठीक है। तो विशेष परिस्थिति में विद्युत प्रतिरोध शून्य हो जाता है तथा विद्युत के पूर्ण चालक बन जाते हैं। क्या कहलाते हैं, अतिचालक पदार्थ कहलाते हैं। मतलब अगर उसमें कोई पदार्थ ही नहीं होगा, उसमें कोई प्रतिरोध नहीं होगा, रेजिस्टेंस नहीं होगा, क्या नहीं होगा, रेजिस्टेंस नहीं होगा, तो उसमें क्या होगा, जब कोई अवरोध भाई नहीं है, जैसे आप जा रहे हो गाड़ी से, अगर बीच में कोई अवरोध नहीं है, पूरा रास्ता साफ है, तब तो आप स्पीड से ही जाओगे ना। अगर कोई भीड़ भड़क्का है या फिर कोई अवरोध है तो आप स्लो होके जाओगे या रुक रुक के जाओगे, ठीक है। तो फिर क्या हो जाते हैं, अतिचालक पदार्थ हो जाते हैं, ठीक है, जिसमें प्रतिरोध ना हो और प्रतिरोध शून्य हो जाए और विद्युत का पूर्ण चालक बन जाए, वो क्या कहलाते हैं, अतिचालक पदार्थ। अतिचालक पदार्थ में विद्युत जो है सबसे बढ़िया अच्छे तरीके से जाती स्पीड में भी, ठीक है। जल के किसी द्रव्यमान को जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से दस डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करने से उसके आयतन में क्या होता है, जीरो डिग्री से यदि हम दस डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करेंगे तो क्या होगा, उसका आयतन जो है घटने के बाद क्या होगी, वृद्धि होगी। घटने के बाद क्या होगी, घटने के बाद वृद्धि होगी, ठीक है, ठीक है। गर्म करने पर उसके आयतन में घटने के बाद क्या हो जाएगी, वृद्धि हो जाएगी, है ना। नेक्स्ट, रेफ्रिजरेटर में थर्मा में, एक मिनट, हाँ, रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का कार्य है। तो देखिए रेफ्रिजरेटर में जो है थर्मोस्टेट का कार्य क्या है, थर्मोस्टेट का कार्य है कि एक समान तापमान को बनाए रखना। जो रेफ्रिजरेटर होता है, जो हमारा रेफ्रिजरेटर फ्रिज होता है, उसमें थर्मोस्टेट का कार्य क्या होता है कि एक समान तापमान को बनाए रखना, ठीक है, तापमान में ज़्यादा अंतर ना होने देना, ठीक है, एक समान तापमान बनाए रखे, है ना। नेक्स्ट, सौ डिग्री सेल्सियस की वाष्प द्वारा उत्पन्न जलन उसी ताप के जल द्वारा उत्पन्न जलन से अधिक गंभीर होती है, क्यों? देखिए सौ डिग्री सेल्सियस की वाष्प द्वारा उत्पन्न जलन उसी ताप के जल द्वारा, इससे पहले करवा चुके हैं कि जल से अधिक जलन जो है क्या, उंगली, भाप से जलती है उंगली, तो ज़्यादा दर्द होता है, क्यों? ये आपको बता चुके हैं, क्यों? क्योंकि वाष्प की जो है गुप्त ऊष्मा क्या होती है, क्योंकि वाष्प द्वारा ऊष्मा दी जाती है, वाष्प द्वारा ऊष्मा क्या होती है, दी जाती है, और उसकी गुप्त ऊष्मा भी क्या होती है, अधिक होती है ना। तो वाष्प द्वारा ऊष्मा क्या होती है, दी जाती है, वाष्प द्वारा ऊष्मा दी जाती है, ठीक है। नेक्स्ट, तेज हवा वाली रात्रि में ओस नहीं बनती क्योंकि, तेज हवा वाली रात्रि में ओस नहीं बनती क्यों? क्योंकि वाष्पीकरण की दर जो है क्या हो जाती है, तेज होती है, वाष्पीकरण की दर जो है तेज होती है, ठीक है। नेक्स्ट, कमरे में लगा हुआ वातानुकूलन जो है क्या नियंत्रित करता है? तो कमरे में लगा हुआ वातानुकूलन कूलर क्या नियंत्रित करता है? केवल आर्द्रता और तापक्रम को नियंत्रित करता है। क्या नियंत्रित करता है? केवल आर्द्रता और तापक्रम को। ये देखिए पूछा भी गया, कहाँ पूछा गया है? यूपी पीसीएस में पूछा गया, मेंस में 2011 में। ये क्वेश्चन कहाँ पूछा गया? यूपी पीसीएस मेन 2011 में ये पूछा भी जा चुका है क्वेश्चन कि कमरे में लगा हुआ वातानुकूलन जो है क्या नियंत्रित करता है? तो केवल आर्द्रता और तापक्रम को नियंत्रित करता है, जो हमारी एसी होती है ना, तापक्रम और आर्द्रता को ये नियंत्रित करता है ना, और क्या नियंत्रित जल, जब जल में साधारण नमक मिलाया जाता है तो पानी के क्वथनांक बिंदु और हिमांक बिंदु क्रमशः क्या होंगे? देखिए, जब जल में साधारण नमक मिलाया जाए तो पानी के क्वथनांक बिंदु और हिमांक बिंदु क्रमशः क्या होंगे? तो जब नमक मिलाएंगे, साधारण नमक जल में मिलाएंगे तो हमारा जो क्वथनांक होगा ना वो बढ़ेगा और हिमांक क्या होगा? घटेगा। ठीक है, क्वथनांक बढ़ेगा, हिमांक घटेगा। ये Ssc एग्जाम, ये यूपी पीसीएस 2006 में पूछा जा चुका है। ठीक है, आप देख रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हर एग्जाम में पूछे गए। पानी से भरी डांट लगी बोतल जमने पर टूट जाएगी, क्यों? क्योंकि जमने पर जल का आयतन बढ़ जाता है। जमने पर जल का आयतन क्या बढ़ जाता है? जल का आयतन बढ़ जाता है। अभी इससे पहले क्या क्वेश्चन किए थे? जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे जो है टेन डिग्री सेंटीग्रेड तक ले जाएंगे तो क्या होगा? पहले घटेगा फिर क्या होगा? बढ़ेगा, क्योंकि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे क्या होता है और हंड्रेड पे क्या होता है? हंड्रेड पे क्या बन जाता है? भाप बन जाता है, जीरो पे बर्फ बन जाता है ना। तो क्या हो जाएगा? जल से भरी डांट लगी बोतल जमने पर टूट जाएगी, क्योंकि जमने जमने पर जल का आयतन क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। ये कहाँ पूछा गया? Ssc एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। नेक्स्ट, रेफ्रिजरेटर खाद्य पदार्थों को खराब होने से बचाते हैं। रेफ्रिजरेटर क्या होते हैं? खाद्य पदार्थों को खराब होने से बचाते हैं। अधिकतर खाने वाली चीज़ें हम लोग फ्रिज में रख देते हैं, क्यों? क्योंकि इसके जो है न्यून तापमान पर जीवाणु और फफूंदी निष्क्रिय होते हैं। इसका जो न्यून तापमान होता है उस पर जो है जीवाणु और फफूंदी क्या होती है? निष्क्रिय हो जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यूपी पीसीएस 2012 में पूछा गया, जब बर्फ पिघलती है तब तब क्या होता है? जब बर्फ पिघलेगी तो क्या होगा? आयतन घटेगा। इससे पहले भी आयतन वाला भी हम सब लोग किए हैं ना, आयतन क्या होगा? घटता है। और गर्म करने पर तरल पदार्थ का घनत्व हो जाता है। जब गर्म करेंगे किसी तरल पदार्थ को तो घनत्व क्या हो जाएगा? कम हो जाता है। घनत्व कम हो जाता है। तरल गर्म करने पर तरल पदार्थ का घनत्व कम हो जाता है। ठीक है, और जब बर्फ पिघलती है तो आयतन घट जाता है। बर्फ पिघलेगी तो आयतन घटेगा और गर्म करने पर तरल पदार्थ का घनत्व क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा, है ना।
अब कमरे को ठंडा किया जा सकता है संपीड़न गैस को छोड़ने से। कमरे को ठंडा किया जा सकता है कैसे? संपीड़ित, जो संपीड़ित गैस है उसको छोड़ने से। यदि हवा का तापमान बढ़ता है तो उसकी जलवाष्प ग्रहण करने की क्षमता क्या होती है? बढ़ती है। यदि हवा का तापमान बढ़ता है, हवा का तापमान बढ़ गया तो उसकी जलवाष्प, यदि हवा का तापमान बढ़ेगा तो उसकी जो है जलवाष्प ग्रहण करने की क्षमता क्या होगी? बढ़ जाएगी। ठीक है। वह थर्मामीटर जो 2000 डिग्री सेंटीग्रेड मापने हेतु प्रयुक्त हो वह है पूर्ण विकिरण पायरोमीटर। क्या है? पूर्ण विकिरण। वह थर्मामीटर जो जो 2000 डिग्री सेंटीग्रेड मापने हेतु प्रयुक्त होता है वह क्या है? पूर्ण विकिरण पायरोमीटर। क्या है? पूर्ण विकिरण पायरोमीटर। तो 2000 डिग्री सेंटीग्रेड मापने हेतु प्रयुक्त होता है जो थर्मामीटर, उसे क्या बोलते हैं? वह पूर्ण विकिरण क्या होता है? पायरोमीटर। स्वचालित इंजनों हेतु कौन सा हिमरोधी के तौर पर प्रयुक्त होता है? तो स्वचालित इंजनों हेतु कौन सा हिमरोधी के तौर पर प्रयुक्त होता है? एथिलीन ग्लाइकोल। क्या होता है? एथिलीन ग्लाइकोल, है ना। तो स्वचालित इंजनों हेतु कौन सा हिमरोधी के तौर पर प्रयुक्त होता है? तो एथिलीन ग्लाइकोल जो है वो हिमरोधी के तौर पर प्रयोग होता है। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट है ठंडे प्रदेशों में पारा के स्थान पर अल्कोहल को तापमापी द्रव के रूप में वरीयता दी जाती है। ठीक है, क्यों दी जाती है? जो ठंडे प्रदेश है वहाँ पारा के स्थान पर किसका किसको उपयोग किया जाता है? अल्कोहल को। पारा के स्थान पर अल्कोहल को तापमापी द्रव के रूप में वरीयता दी जाती है। क्यों दी जाती है? क्योंकि अल्कोहल का द्रवांक निम्नतर होता है। अल्कोहल का द्रवांक क्या होता है? तो अल्कोहल का द्रवांक निम्नतर होता है, इसीलिए पारे की जगह क्या प्रयोग किया जाता है? अल्कोहल ठंडी जगहों में। तो पृथ्वी ऊष्मा की खराब अवशोषक और खराब विकिरक है। पृथ्वी क्या है ऊष्मा की? तो पृथ्वी ऊष्मा की खराब अवशोषक भी और खराब विकिरक भी है। ठीक है, अब तापमापी के बारे में थोड़ा पॉइंट पढ़ लेते हैं। देखिए, डॉक्टरी थर्मामीटर में पारा का प्रयोग किया जाता है। क्यों? क्योंकि वह अपारदर्शी, चमकीला, ताप के मान को बढ़ पढ़ने में आसानी होती है। डॉक्टरी थर्मामीटर में पारे का प्रयोग क्यों किया जाता है? क्योंकि वह अपारदर्शी है। क्या है? क्योंकि वह अपारदर्शी है और चमकीला भी है और ताप के मान को पढ़ने में आसानी होती है, है ना। और क्या होता है? यह कांच में चिपकता नहीं है। पारा क्या होता है? कांच में चिपकता नहीं है और ना ही वाष्पित होता है। ठीक है, ना ही ये कांच में चिपकेगा, ना ही वाष्पित होगा और यह अपारदर्शी होता है, चमकीला होता है और ताप के मान को पढ़ने में आसानी होती है। अतः सही मापन करता है। अतः क्या करता है? सही मापन करता है। ठंडे प्रदेशों में जहां न्यूनतम ताप माइनस चालीस डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है, वहां पर पारे युक्त तापमापी का प्रयोग न करके अल्कोहल युक्त तापमापी का प्रयोग किया जाता है। जहां पे न्यूनतम ताप कितना पहुंच जाए, तो याद रखना ना, जहाँ पे ठंडे प्रदेशों में न्यूनतम ताप माइनस चालीस डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाए, वहाँ पे जो है पारे का प्रयोग ना करके अल्कोहल युक्त तापमापी का प्रयोग किया जाता है। अभी इससे पहले वाले क्वेश्चन में हम सब लोग पढ़े हैं कि ठंडे में जो है तारे का, पारे की जगह क्या होता है? अल्कोहल को क्यों प्रयुक्त किया जाता है? अभी पढ़े हैं ना, ये देखिए अभी दिखा रहे हैं, ये देखिए ठंडे प्रदेशों में पारा की जगह अल्कोहल को तापमापी के रूप में वरीयता दी जाती क्यों, है ना? क्योंकि अल्कोहल का द्रवांक क्या होता है? निम्नतर होता है। अल्कोहल का द्रवांक क्या होता है? निम्नतर होता है, इसीलिए पारे की जगह जो है अल्कोहल का प्रयोग होता है। ठीक है, नेक्स्ट, क्योंकि हाँ अल्कोहल, क्योंकि पारा माइनस उनतीस डिग्री सेंटीग्रेड पर जमने लगता है। अब ये बढ़िया क्वेश्चन है, पारा कितने जो है ताप टेम्परेचर पर जमने लगता है? तो पारा जो है माइनस उनतीस डिग्री सेंटीग्रेड पर जमने लगता है। अगर चालीस डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा तब तो भैया पूरी तरीके से जम ही जाएगा। ठीक है, इसीलिए जहाँ पे जो है माइनस उनतालीस, उनतीस नहीं सॉरी उनतालीस लिखा है, भूल से बोल गए। तो देखिए जहाँ माइनस उनतालीस डिग्री सेंटीग्रेड पे पारा क्या होता है? जमने लगता है। अगर ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए पारा कितने टेम्परेचर पे जमने लगता है, तो माइनस उनतालीस डिग्री सेंटीग्रेड। इसीलिए जहाँ भी टेम्परेचर माइनस उनतालीस डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक होता है वहाँ पे पारा की जगह जो है क्या अल्कोहल का प्रयोग किया जाता है। क्यों क्यों किया जाता है? क्योंकि अल्कोहल का द्रवांक क्या होता है? निम्नतर होता है। ठीक है, जबकि अल्कोहल माइनस एक सौ पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड पर जमता है। अब ये क्वेश्चन और ये भी बन गया बढ़िया कि पारा तो भैया माइनस उनतालीस डिग्री सेंटीग्रेड पर जमने लगता है। सर अल्कोहल आप पूछेंगे सर अल्कोहल प्रयोग किया जाता है वो कितने पे जमता है? तो वो जमता है माइनस एक सौ पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड पर अल्कोहल भी जमने लगता है। ठीक है, तो आज का सेशन यही समाप्त होता है। आज अच्छे अच्छे वन लाइनर क्वेश्चन थे, आप देखे हैं, बहुत बढ़िया बढ़िया जगह पूछे गए हैं। यूपी पीसीएस, ठीक है, यूपीएसएससी, ठीक है, Ssc एग्जाम, ठीक है, प्री मेंस, है ना, इन सब में पूछे गए बढ़िया बढ़िया जो है ये क्वेश्चन थे। और हम सब लोग उसमें इसी के साथ आज समाप्त हो गया है। अब नेक्स्ट लेक्चर से हम सब लोग जो है गति पढ़ेंगे, गति के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। इससे पहले वाले अगर लेक्चर किसी ने नहीं देखा तो जाके देख ले, बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से सारा समझाया गया है। अगर वो देख लेंगे तो ये क्वेश्चन सारे अपने हाथ ही हो जाएंगे, बढ़िया बढ़िया, है ना। तो इसी के लिए साथ जो न, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।